हर्यों कख्षाचार फिश्वय हुंदी पाठ आठ चतुर चुहा ब्रापर चलो आज हम चतुर चुहा के प्रस्ण लिखेंगे है ना तो चलो निम्न लिखें प्रस्णों के उत्तर लिखें निमने लिखें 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 चलाओ तो सबसे मेगा प्राशने चुरेको रास्टेवी क्या मिला चुरेको रास्टे में क्या मिला राशना आपको उतर लिखना है चुरेको रास्टे में कपडे का टुकडा मिला या लेकिन के उतर पूरा वाक्य में जब भी आप वक्षिक में लिखो या कहीं भी लिखो नौट में लिखो लेकिन हमेशा उतर पूरा वाक्य मतला पूरे वाक्य में कैसे के चुरेको रास्टे में क्या मिला तो चुरेको रास्टे में कपडे का टुकडा मिला कैसे इसको पूरे वाक्य में बोलतें, क्या बोलतें? पूरे वाक्य में, समझ में चुकडे का तुकडा इतना लिखना नहीं है, समझ में आया? तो इतना है, चुकडे को रास्ते में कपडे का तुकडा मिला, क्या मिला? कपडे का तुकडा मिला, बराबर तो आपको ये पूरे वाक्य में लिखना है, समझ में आया? चलो, दूसरा प्रस्तन है, चुहा, पपड़ा लेकर किसके पास गया? तु आपको लिखना है, चुहा, चुहा, कपड़ा लेकर किसके, किसके पास गया? तू चुहा, कपड़ा लेकर किसके पास गया? पास गया, बराबर तो आपको प्रस्तन भी रिखना है, उसका उत्तरवे, और पूरे वाक्य में? दर्जी ने चुहे से क्या कहा? आपको पता है कि दर्जी ने चुहे से क्या बोला था? क्या कहा था? जल इधर से जा बना क्या ची उठाके मार होगा? दर्जी ने असा बोला था ना? क्या कुरा था दर्जी ने चुहे को? कि जा इधर किसे फुरस्ते जा बना तुचा चुधा के मार होगा? फी चुहे ने दर्जी को दर्जी ने? दर्जी ने दर्जी ने चुहे से क्या का? जा बना तुधा दर्जी ने दर्जी ने दर्जी ने दर्जी ने चुहे चुछे उठाके मार होगा? चुहे को बहा चल, चल, लास्ता ना, लास्ता ना, वर्ना कहजी उठाकर मौरूगा, वर्ना कहजी, उठाकर मारूगा, क्या उठाकर मारूगा, बाचा, चुहे ने दरजी उठाकर, क्या कहा क्या कहा तुमेरे दजीको कहा की कपड़े से टोपी सीदेगो कहा की कपड़े से टोपी सीदेगो क्या कहा कि मुझे ये टुकड़े से ये कपड़ा को इससे मुझे टोपी बना दे टोपी सीदे ठीके तो ये प्रश्ट पढ़ लो एक बाद चुहे को रास्ते में क्या मिला तो चुहे को रास्ते में कपड़े का टुकड़ा मिला द्यान डगना कपड़ा मिला मैसने कपड़े का टुकड़ा चुहा कपड़ा लेकर इसके पास गया तो चुहा कपड़ा लेकर दर्जी के पास गया दर्जी चुहे से क्या कहा ? चल रास्ते में वाना गैसी उठा कर उसके तो चुहे दर्जी को कहा की कपड़े से तूपी सी दे ठीके चलो क्वेशन लिएक दो प्रश्ण बराबर वी जाव अभी पाच्वा चलो, चुहे ने किसी बुलाने की दोगी दी, प्रशन पांच, चुहे ने किसी बुलाने की दोगी दी, चुहे ने किसी बुलाने की दोगी दी, प्रशन पांच, चुहे ने किसी बुलाने की दोगी दी, चुहे ने सिपाही को बुलाने की दोगी दी, चलो, प्रशन नमबर से, चुहे ने किसी दाकार क्या सुनकर गबुलाया, कशी दाकार क्या सुनकर गबुलाया, चलो, चलो, कोशी दाकार क्या सुनकर गबुलाया, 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 कचरी कचरी में जाने की चुहे की बात सुनकर गबराया रभा तो कचिदा का चुहे की कचरी में जाने की बात से गबराया कचिदा का क्या करता है करता है कुछिदा का क्या करता है को में जाने की बात बता बरत दिजन जो मनाते हुँ को सिदा का को सिदा बनाता हे, को सिदा को ता हे ता बनाता हे बनाता आवक को मनाता बनाता। आवक को सिदा आवक को सिदा आवक को ख्या बनाता आवकalı नो प्युत आजमार बनाता ता बनाता अंदा चुहाग दोपीपल, दोपीपल, कषिदा कारा हुआ, कषिदा देखकर दोपीपल, कषिदा देखकर, कषिदा कषिदा कर देखकर, चुहाग दोपीपल, कषिदा कारा हुआ, तोपीपल, कषिदा कर देखकर, चुहे ने किसे बुलाने की धंकी थी, तो चुहे ने सिपाई को बुलाने की धंकी दे, बराबक कशीदा का क्या सुनकर गबराया, तो कशीदा कार कचहरी में, कचहरी में जाने की चुहे की बात सुनकर गबराया, कशीदा कार क्या करता है, तो कशीदा कार कशीदा करता अत्वा अत्वा बनाता है ठीक है वा कव को शुआ खुआ तो चुआ टोपी पर कशीदा देब कर खूँश ठीक है तो आमने यह प्रहुन मैं लिख दियेए अभी उधारण के अनसरे आपको शब्द बनाना है, क्या बनाना है शब्द, ठीक है, मैं उदान के साथ लिख्तिवा रोगी भी लिखना है चलो, यहां प्रशन है बीजेजुन में एक उदान लिख्तिव एग्जाम पर इसके जैसे में उसे शब्द बनाने, ठीक है कशीदे कशीदा तो उसका होगा कशीदा का समझ में आया है चलो समझ यह और लिखिये समझ यह और लिखिये और लिखिये और लिखिये और लिखिये और अभी में आया होगी जीदा तो उसका होगा कितका कितके और लिखिये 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 और लिखि गिट तो गितकार गित तो हाईगा गितकार जो गित बनाते है उसको गितकार बते है जो गित मतलग जो सॉंब होता है है जो बनाता है उसको गितकार को दें, लिखता है, उसमें मुझीद देता है, गितकार, जो शिल्प, शिल्प का मतलब बता है क्या होता है, शिल्प मतलब जो पत्थर की, पत्थर से जो चीज़ी बनाता है उसको शिल्पकार बोते, क्या बोते है, शिल्पकार जो पत्थर होता ह उसको हतोरी और चिनी, उसको मार मार के देरे देश, उसकी पधर में से मुर्तिया बनाता है, सिल्फ बनाता है, उसको बोलते है शिर्फ का, तो पधर जो बनता है उसको शिर्फ बोलते हैं, समझ में हैं, उसको बनाता है उसको सिल्फ का, जा बोलते हैं? शिर्ग कार। ठीके है। चित्र तो उसको पूर बनाता है जित्रकार। तो इसको में बढूते हैं इसको चित्रकार की तो जो मुर्ति बनाता है इसको बोते हैं बहुते हैं पत्धर की जीजे मुर्तिक पनाणे वाला ह। का अभी वो के लिब मूर्थी बनाता है तो मूर्थी का शिल्प तो शिल्प का गीद गीद का कशिदा कशिदे का समध में आया चलो मूर्थी तो मूर्थी का समध में आया तो ये शब्द जो मैं लिखा उसको आप समधना है और लिखना है अभी दूसरा है समझ यह लिख में उसमें लेकर उदार अलग है समिद में आया तो उदार मतलब एक्जामबल जोई उसके परुशारा में लिखना है को इदर बंदर जाएगा देखो इदर उदार अलग सा है चलो मारना अलग है जया दढ़ना तो क्या होगा मारूंगा बदल गया इदर बदल गया जान अलगना यह है वो ही समझ यह लिखे लेकिन आपको उदार अलग रिया होगा एक तो उसके परुशार आपको लिखना अफ्री जो उदार बदल गया तो आपको नीचे उसके अनुशार लिखना है ठीक है चलो करना करना तो करूँगा करूंदा एके इे देगना तो देखना तो देखना तो देखना तो देखन þागा जाना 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 जा मुलाओं तो समझे और लिखिये ठीके हेरी एक ही है दोनों का लिखिया अलग लेगे तो आपको उसके अनुशार लिखना रहेगा ठीके तो मैंने आपको प्रेश्टन लिखवा दिये ओके वाक्यों अभी एक देखो ये विद्या रहे ठीके इदर हमें क्या दिया है चित्र तो हमें चित्र के अंदर देख चित्र को देखकर उसके वाक्य मतलब विधान बनाने वाक्य बनाने ठीके तो कैसे वाक्य तो यह विद्यार है बोल सकते हैं ना तो उसके बारे में पांच साथ आठ वाक्य हमें लिखना है तो विद्यार कैसा ह विद्याले में कितने कम रहे हैं, वो लिख सकते हैं, विद्याले में बगीचा हैं, वो लिख सकते हैं, आस पास में बच्चे खेल रहे हैं, वो लिख सकते हैं, विद्याले की एक तरफ फिसलन पट्टी हैं, दुसरे तरफ चूला हैं, बच्चे चूले में चूल रहे हैं, ल बड़े पेड़ है समझ में आया तो इसको हम देखकर पांच साथ वाक्या आराम से बना सकते हैं उसको देखो फिर उसके अनुसा बाक्या बनाओं तो हम बना सकते हैं समेथ में आया आपको इसा नहीं कि एक चीत रहे तो उसके अनुसार हम वही वाक्या बना मैंने बोला हूँ आप देख से तो आप अपने अनुसार बना से जो आपको देखों दो जो बच्चे फुटबॉल के दिखाए दे रहे तो आप लिगे दो बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं दो बंचे जुला जुल रहे हैं दो बड़े पेर हैं अभी इतने कम रहे हैं आपके गिलो वहां एक दो तीन चाह पाँ छे सार तो विध्याले में चौदह कम रहे हैं लिखो लिख सकती हो ना जुल में जितना उसे के थोड़ा खुद भी करने की कोशिश करो है ना तो इसे दो बड़े पेर लिख दिया जुला लिख दिया देखो इक दो लड़किया रास्ते में खेल रही है तो विध्याले में एक बड़ी सड़क है लिख सकते हैं लिख सकते हैं लिख सकते हैं ना हां तो आप तो फोर्ट के बच्चे हो ठीके तो दिखो विद्यारे में हमें दिखो इवर्चे क्या करें दो लड़ किया है यह दो बच्चे फूटबॉल कि रहे तो इस चित्र के अंदर देखकर आपको भी नौ या दस वाक्य बनाने हैं ठीके तो आपको बना सकते हो बिदे हो रियों